नाउ स्टूडेंट्स नेक्स्ट आ जाइए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका लॉन्ग आंसर टाइप, कह रहा है what are magnetic field lines. Magnetic field lines क्या है आपको पता है। List three characteristic, three characteristic या थ्री प्रॉपर्टीज आपको बतानी है। क्या बताओगे? मैग्नेट के बाहर नॉर्थ पोल से निकलती हैं, साउथ पोल में एंटर करती हैं, और मैग्नेट के अंदर कहाँ से कहाँ होती है? मैग्नेट के बाहर आउटसाइड द मैग्नेट नॉर्थ से साउथ और मैग्नेट के अंदर साउथ टू नॉर्थ, ये बात आपको बतानी है। उसके बाद दूसरी आप इसकी कैरेक्टरिस्टिक बता सकते हो क्या कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं करती है। और तीसरी डिग्री ऑफ क्लोजनेस के बारे में, जहाँ मैग्नेटिक फील्ड लाइन पास पास होती है वहाँ स्ट्रेंथ ज़्यादा और जहाँ दूर दूर होती है वहाँ स्ट्रेंथ कम। तो ये तीनों बातें यहाँ लिखी हुई हैं, आप पढ़ सकते हो, ठीक है। तो आ, बस और कह रहा है describe in brief an activity to study the magnetic field lines due to a current flowing in a circular coil. Circle coil में अगर करंट फ्लो कर रहा होता है तो उसकी मैग्नेटिक फील्ड लाइन के बारे में आपको बताना है। तो ये टॉपिक आपको कहाँ मिलेगा? ये मैं आपको रिवीजन क्लास में पढ़ा चुका हूँ, जिन लोगों ने नहीं पढ़ा है जाके पढ़िए। ये आपकी एनसीईआरटी की पीडीएफ है, यहाँ पे देखिए, और ये वाला टॉपिक मैंने आपको पढ़ाया था अगर आपको याद हो, और बहुत डिटेल में मैंने इस पर चर्चा करी हुई है, ठीक। तो जिन बच्चों ने वो दो ढाई घंटे वाला सीरीज़ नहीं देखा है जाके देखिए, तो आपको पता चलेगा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। कहाँ गया भाई, आ जाओ। ये वाला टॉपिक मैंने आपको डिटेल में पढ़ाया था, ठीक। तो इस टॉपिक को आपको समझाना है लेकिन एक एक्टिविटी करके, ठीक है स्टूडेंट्स। अच्छा, एक्टिविटी में क्या करोगे, बस इस सर्कुलर कॉइल को कहाँ रख दोगे, किसी कार्डबोर्ड में रख दोगे परपेंडिकुलर डायरेक्शन में वर्टिकली, बस। <coughs> बाकी आप उसके पैटर्न को समझा दोगे, ठीक। <coughs> ये इस तरीके से रख दोगे और कहानियाँ वही वही लिखनी है जो वहाँ पर पढ़ाई थी, ठीक। यहाँ पे देखिए कॉन्सेंट्रिक सर्कल बन रहे हैं और इस तरीके से हम इसके हर एक सेक्शन पे क्या लगाएंगे, राइट हैंड थंब रूल। तो देखेंगे यहाँ पे लगा इस तरीके से, ठीक है। फिर यहाँ पे करंट ऐसे जा रहा है इस तरीके से, ठीक। तो पीछे से मैग्नेटिक फील्ड लाइन घूम के आएंगी और इसकी यहाँ से घूम के आएंगी तो सेंटर पे क्या होंगी, स्ट्रेट लाइंस होंगी, याद है। तो ये सब आपको यहाँ पर लिखनी चीज़ें, ठीक है ना। उसके बाद बस मैं आपको क्वेश्चन दिखा रहा हूँ क्या क्या आया है, ज़्यादा टेंशन नहीं लेना है। अब देखो कह रहा है कि what are magnetic field lines, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस क्या है, इसकी टू कैरेक्टरिस्टिक हम डिस्कस कर चुके हैं। Draw the pattern of magnetic field line due to a current carrying circular loop. तो बस करंट कैरिंग सर्कुलर लूप की पैटर्न आपको बनाना है, ये वाला पैटर्न बनाना है, कौन सा, एनसीईआरटी में जो दिया हुआ है, ठीक। बस वही वाला, वही वाला जो अभी पढ़ाया था भाई, जो अभी आपको बता रहे थे, यही वाला पैटर्न बनाना है। ये देखिए कैसे बताया था, याद है ना, ऊपर कैसे बनता है, कॉन्सेंट्रिक सर्कल क्यों हो रहे हैं, यहाँ स्ट्रेट लाइन क्यों आ रही है, क्योंकि जो बड़े बड़े सर्कल्स हैं उनकी लाइन कैसे हो जाएंगी यहाँ पे स्ट्रेट, ओके। तो ये रिवीजन क्लास में मैंने बहुत डिटेल में पढ़ाया, प्लीज जाके देख के आइए, ओके। चलिए उसके बाद, और जो भूल चुके हैं जो लोग, जाके फिर से देखें और इस पैराग्राफ को पढ़ लें, क्योंकि ये इंपॉर्टेंट टॉपिक है। Magnetic field pattern due to a circular loop, very important topic है एग्जाम के लिए। उसके बाद बच्चों व्हाट इज सोलेनॉइड, क्या होता है सबको पता है। Draw the pattern of magnetic field formed around a current carrying solenoid, compare this field to that of the bar magnet, ठीक। तो सोलेनॉइड कैसा बिहेव करता है, बार मैग्नेट जैसा, और उसकी मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी होती हैं, बार मैग्नेट जैसे। अब बार मैग्नेट के अंदर भी मैग्नेटिक फील्ड लाइन कैसी होती है, यूनिफॉर्म, और सोलेनॉइड के अंदर भी कैसी होती है, यूनिफॉर्म। बस यूनिफॉर्म मतलब हर एक पॉइंट पे सोलेनॉइड के अंदर मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, सेम होगी। तो ये सब डायग्राम वायग्राम आपको बना देना है। उसके बाद बच्चों आ जाओ आप।
कह रहा है explain the activity to show that a current carrying conductor experience a force when placed in a magnetic field. अब इसमें क्या करना है, जब किसी करंट कैरिंग कंडक्टर को कहाँ रखते हैं, मैग्नेटिक फील्ड में, तो उस पर फोर्स लगता है। इस एक्टिविटी को आप किससे एक्सप्लेन करोगे, याद आया? फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड लगाएंगे और एनसीईआरटी का ये वाला डायग्राम बनेगा। यहाँ पर आ जाइए, ये एनसीईआरटी की ये वाली एक्टिविटी जो हम आपको रिवीजन क्लास में डिस्कस कर चुके हैं, अगर आपको याद हो। कहाँ गया भाई, आजा, ये ये वाला कहाँ गया, रिवीजन क्लास जरूर देख लो जिसने नहीं देखी, याद है ये ऐसा रखा हुआ था हॉर्सशू मैग्नेट, नॉर्थ से साउथ थी मैग्नेटिक फील्ड लाइन और ये कंडक्टर था, करंट बी से ए की तरफ था, तो करंट बाहर था, मैग्नेटिक फील्ड नॉर्थ से साउथ यानी कि नीचे से ऊपर थी, तो लेफ्ट हैंड लिया था बी, ये रहा बी, करंट कैसे था बाहर, तो थंब किधर आया था लेफ्ट, तो ये कंडक्टर किधर जाता था लेफ्ट में, ये ऐसे, और जब रिवर्स कर दिया था तो ये राइट में मूव करता था। यही वाली पूरी एक्टिविटी, कौन सी वाली, इससे रिलेटेड यही है ना, हाँ 13.7, शायद मैंने 13.3 जैसा कुछ बोल दिया था लास्ट क्लासेस में, बट आप समझ जाना, इसके सामने जो दिया हुआ यही आप पढ़ लेना ना, पढ़ने को जरूरत ही नहीं भाई, अपने शब्दों में लिखो ना, मैंने आपको एक्सप्लेन किया रिवीजन क्लास में, ठीक है ना। चलो अगला आ जाओ, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा बच्चों, तो ये एक्टिविटी आपको लास्ट वाले पार्ट में बतानी है, ठीक है, ये वाली एक्टिविटी। उसके बाद आ जाइए, अब देखो ये एक अच्छा सवाल है, शायद इसका आंसर आपको कहीं नहीं मिल रहा होगा, 2016 में क्वेश्चन आया था, है ना। तो ये क्वेश्चन मैं आपको थोड़ा सा बताता हूँ, यहाँ डायग्राम में थोड़ी सी प्रॉब्लम है। देखो सवाल पढ़ो पहले, सवाल क्या कह रहा है, कह रहा है कि a magnetic field line associated with a current carrying straight conductor is in anti clockwise direction. Okay, मतलब कोई स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है, ठीक, उसमें मैग्नेटिक फील्ड लाइन का जो पैटर्न है, सुन लो, मैग्नेटिक फील्ड लाइन का जो पैटर्न है वो कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज। कह रहा है इफ द, अब देखो बात समझो, अजीब सी बात है भाई, देखो एक बात बताएं, सुनो, ये स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर है, ठीक, तो अब जैसे आप सामने बैठे हो, हाँ, तो भाई इसमें करंट अभी नहीं पता है कि आपकी तरफ आ रहा है कि इधर जा रहा है, ये बात है। अगर मैं इसको ऐसे रख दूं तो ये नहीं पता है करंट इधर जा रहा है इधर जा रहा है, लेकिन हाँ एक बात कह रहा है, कह रहा है कि करंट के द्वारा जो मैग्नेटिक फील्ड लाइन बन रही है इसके चारों तरफ बन नहीं रही होंगी, बताओ राइट हैंड थंब रूल से, ये ऐसे, तो वो कैसी बन रही है, एंटी क्लॉकवाइज। तो इनके डायग्राम वायग्राम नहीं सही है, अगर आप सॉल्व पेपर में जाओगे तो उस पर आप मत जाना, मैं आपको सिंपल बताता हूं, ध्यान समझो जरा। देखो आप लोग को इतना तो पता होगा कम से कम बच्चों, सवाल पहले पढ़ लेते हैं, सवाल, और सवाल पढ़ने से पहले एक बात और बताना चाहता हूं कि आप लोग जो बनाते हो कैसे बनाते हो बताओ, नॉर्थ साउथ ईस्ट वेस्ट, क्या मैंने सही बोला है? हाँ सही बोल दिया ना मैंने, चेक कर लीजिए, ठीक है। नॉर्थ साउथ और राइट में ईस्ट और लेफ्ट में वेस्ट। अगर आप ऐसे सामने खड़े हो, अपने डायग्राम के सामने खड़े हो, तो आपके दाएं हाथ में क्या आना चाहिए, ईस्ट और लेफ्ट में वेस्ट, सही है ना। आप गूगल पे भी देख सकते हो भाई, राइट में ईस्ट लेफ्ट में वेस्ट। तो ये डायग्राम के अकॉर्डिंग हम चलें तो ध्यान समझो बच्चों जरा क्या किया इन्होंने। अब ऐसे मैं खड़ा हूं तो आप समझ जाओ, इधर नॉर्थ है, इधर क्या है, साउथ है, इधर ईस्ट है और इधर वेस्ट है, ठीक। तो इन्होंने क्या किया है, थोड़ा समझ लेना, इधर इधर देखो, पहले समझो क्वेश्चन समझो, फिर डायग्राम को करेक्ट कर लेंगे, ठीक है। कह रहा the magnetic field lines associated with the current carrying conductor straight conductor is in anti clockwise direction, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड कैसी, एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। अब कहां से देख रहे हैं ये नहीं बताया उसने, कोई बात नहीं, आगे बढ़ते हैं। ये जो लाइन लिखी, if the conductor was held horizontally along east west direction, horizontally along east west direction, okay. तो ये देखिए बच्चों, तो ये डायग्राम तो गलत है, आप कैसे करोगे, आप ऐसे कर लोगे, ये देखो, क्योंकि आपको पता है नॉर्थ इधर है, साउथ इधर है, ये ईस्ट है, ये वाला डायग्राम कर लो, और ये वेस्ट है, तो ऐसे कंडक्टर रखा हुआ है। अब समझ में आया बात, हॉरिजॉन्टली मतलब ऐसे, आपकी फर्श जो है ना जहां आप कमरे में बैठे उसके पैरेलल ऐसे वायर है, ईस्ट वेस्ट डायरेक्शन में। यही डायरेक्शन क्या है, ईस्ट वेस्ट, हॉरिजॉन्टली रखा हुआ है, ऐसे वायर रखा हुआ है, ठीक। अब सुनो, उसने कहा कि इस वायर में करंट फ्लो कर रहा है, और उस अब करंट कहां से कहां फ्लो कर रहा है हमें नहीं पता, पता नहीं ईस्ट से वेस्ट फ्लो कर रहा है कि वेस्ट से ईस्ट फ्लो कर रहा है, हमें क्या पता। लेकिन हाँ, हमें इतने पता है कि उसने बोला कि जब भी आप देख रहे हो तो करंट के द्वारा जो बना हुआ मैग्नेटिक फील्ड लाइन है वो कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज है। अब आप कौन से एंड से देख रहे हो ये उसने बोला नहीं, तो आपकी मर्जी, आप किसी भी एंड से देख लो, समझो मार्क्स मिल जाएंगे भैया, टेंशन मत लो। समझो, देखो देखो मैं आपको बताता हूँ, समझो भाई, एक बच्चे ने बोला सर मैं तो ऐसा बनाऊंगा, नॉर्थ साउथ ईस्ट उसने इधर रखा, वेस्ट इधर, मतलब ईस्ट वेस्ट नॉर्थ साउथ तो वैसा रखना, ये दोनों डायग्राम अभी तक सही है। कंडक्टर ऐसे रखा हुआ है, इसमें कंडक्टर ऐसा। एक बच्चा कह रहा है अरे मैं तो वेस्ट की तरफ खड़ा हूं, तो आपको अपनी कॉपी में मेंशन करना पड़ेगा if seen from the west side, आपको अपनी कॉपी में कॉपी में मेंशन करना पड़ेगा क्या, यहां पर क्या है, seen from the west side, जिधर वेस्ट है उधर आके खड़े होके देख रहे हो तुम, खड़े हो जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, खड़े हो वेस्ट की तरफ। करंट कैसा है, सॉरी करंट नहीं, करंट नहीं, रुक जाओ। मैग्नेटिक फील्ड कैसी बन रही है, एंटी क्लॉकवाइज, तो राइट हैंड थंब रूल से चारों उंगलियां कर्ल करके किधर लेके आएंगे, एंटी क्लॉकवाइज। इधर खड़े हो आके आओ, ये ऐसे देख रहे हो एंटी क्लॉकवाइज है, ये ऐसे, तो थंब कहां आ रहा है, बाहर, यानी कि करंट किधर आ रहा है, इधर आ रहा है, तो ये चीज है, ठीक। तो अपने डायग्राम को कैसे करोगे बच्चों, ये देखिए डॉट डॉट डॉट, मतलब समझ रहे हो ना, ये किसको दिखा रहा है बच्चों, बी को, बी का मतलब मैग्नेटिक फील्ड लाइंस को, देख रहे हो, सही है ना एरो, अरे भाई समझ जाना, ये चीज तो ऐसी है, बस ये क्या हो गया तुम्हारा, अरे सही तो बनाया यार इसने, सही तो बनाया भाई, ईस्ट वेस्ट, ओ हो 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 हो, रुक जाओ, राइट में क्या आना चाहिए, ईस्ट, और लेफ्ट में वेस्ट, मैं ही उल्टा कर रहा हूँ, राइट में, अरे यार इनका ही तो डायग्राम गलत था, <laughs> करेक्ट कर लो एक मिनट, रुक जाओ भाई, क्या कर रहे हैं यार, यही तो मैं करेक्ट करा रहा था, ठीक। नॉर्थ साउथ और इधर ईस्ट और इधर वेस्ट, इनका गलत है यार, इनका सही करो। अरे छोड़ो यार तुम ये छोड़ो, इधर देखो, इसको देखो तुम चुपचाप, और यहाँ हेडिंग लगा लो क्या, सीन फ्रॉम ईस्ट। अब सही है, सीन फ्रॉम ईस्ट एंड। अब सही है, डायरेक्शन तो सही बनाओ ना। खड़े हो जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ। देखो ये ऐसे ईस्ट की तरफ खड़े हो गए, ठीक, और मैग्नेटिक फील्ड का पैटर्न कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज। तो भाई मैं तो ऐसे ही बनाऊंगा ना, अगर मैं ऐसे बना दूंगा तो करंट उधर चला जाएगा और, अ, ईस्ट के साइड देखने से मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न कैसा हो जाएगा, क्लॉकवाइज। लेकिन क्वेश्चन में क्या गिवन है कि मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज। तो आप किधर भी खड़े हो जाओ, आप मैं ईस्ट की तरफ खड़ा हुआ, ठीक, और मेरा मैग्नेटिक फील्ड पैटर्न कैसा है, एंटी क्लॉकवाइज। तो चारों उंगलियां इधर खड़े होके एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन रखूंगा, थंब इधर आ रहा है, तो इस टाइम मेरा करंट किधर से किधर है, वेस्ट से ईस्ट की तरफ। तो मैं आंसर ऐसे करूंगा, ये मेरा करंट है। फिर किसी दूसरे बच्चे ने कहा हम तो ऐसे आंसर नहीं देंगे, हम तो ऐसे देंगे। कैसे समझो बच्चों, दूसरे बच्चे का आंसर देखो भाई। दूसरे ने कहा ये नॉर्थ है, ये साउथ है, ये ईस्ट है, ये वेस्ट है, लेकिन मैं खड़ा कहाँ होऊंगा, वेस्ट की तरफ। खड़े हो जाओ भाई, क्या ही जा रहा है तुम्हारा, ठीक, खड़े हो जाओ, ठीक। कैमरे में दिखाई पड़ रहा है, पता लगा दिखाई ना पड़ रहा हो, एक मिनट, हम्म, तुम इधर खड़े हो जाओ, आओ। लेकिन तुम जिधर भी खड़े हो रहे हो तुम्हें मैग्नेटिक फील्ड किधर करना है, एंटी क्लॉकवाइज। वो क्वेश्चन में दिया, ये ट्यों ऐसे करोगे ना, अरे ऐसे नहीं कर सकते हो भैया, करंट उधर चलाएगा और क्लॉकवाइज हो जाएगा मैग्नेटिक फील्ड। ऐसे करोगे ऐसे, तभी तो। अब बताओ थंब कहाँ आ रहा है, बाहर। थंब किसको बताता है, करंट डायरेक्शन को। तो चारों उंगलियां मैंने ऐसे रखी, ऐसे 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 ऐसे, एंटी क्लॉकवाइज, समझ जाना यार, एंटी क्लॉकवाइज। तो करंट को किधर आना पड़ेगा, बाहर की तरफ, यानी कि अब वो ईस्ट से वेस्ट फ्लो कर रहा है। आगे आए वाला पार्ट, क्योंकि अब मैं दूसरा बताने जाऊंगा। इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए वीडियो पॉज करके, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए वीडियो पॉज करके। चलिए अब मैं आगे बता रहा हूँ, ध्यान से समझो। देखो अब इसी में उसने सवाल आपसे क्या किया आगे, explain with the help of the diagram, ये हमने बता दिया। चलो दोनों डायग्राम बना के बता दिया। अब आगे पढ़ो, आगे क्या कह रहा है, कह रहा है name and state the rule applied to determine the direction of the magnetic field. ठीक, मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन को बताने के लिए आपने कौन सा रूल का यूज किया, राइट हैंड थंब रूल, और उसको स्टेट, स्टेट मतलब उसका पूरा व्याख्यान लिखना है, जो एनसीईआरटी में लिखा है वो आप लिख दोगे। ठीक, राइट हैंड थंब रूल पूरा लिखना है उसके बारे में। आगे पढ़ो, कह रहा है कि if the conductor is held vertically and current flows from north to south. अब देखो, अब उसने बोल दिया अगर कर, अगर अगर ऐसे ना रख के ऐसे रख दें और करंट कहां से कहां फ्लो कर जाए, करंट कहां से कहां फ्लो कर जाए बच्चों, पढ़ लीजिए, फ्रॉम नॉर्थ टू साउथ। तो बनाओ डायग्राम आराम से, बिल्कुल आराम से। इस बार तो आप कुछ करोगे नहीं, इस बार तो डिसाइड कर दिया उसने ही। ये लो, ये रहा नॉर्थ और ये रहा साउथ बच्चों, ठीक, और ये ईस्ट है राइट में और लेफ्ट में वेस्ट है। अब सुन लो, नॉर्थ से साउथ। देखो ट्यों ट्यों, तो मैग्नेटिक फील्ड कैसी बनेगी, ये डायग्राम से बताना है। देखो वेस्ट में तो अंदर जाएगी वेस्ट साइड में, और ईस्ट से कहां निकलेगी, बाहर। क्या आप समझ सकते हो? ट्यों, ये वाला जो प्लेन है, अरे ये जो बोर्ड का प्लेन है, ये इस पर राइट हैंड थंब रखोगे करंट की डायरेक्शन में, ठीक, तो मैग्नेटिक फील्ड कैसे बनेगी, थंब, ये करंट, करंट किधर है, नॉर्थ से साउथ, ठीक, तो मैग्नेटिक फील्ड किधर बनेगी, यानी कि वेस्ट में अंदर जाती हुई और ईस्ट से बाहर निकलती हुई, ठीक। तो अगर आप समझ रहे हो, वेस्ट में अंदर जाती हुई और ईस्ट से ये ऐसे, और अगर आप चाहो तो आप इसको ऐसे दिखा सकते हो क्या कि ईस्ट में कैसी डॉट लगा देंगे, डॉट का मतलब बाहर निकल रही मैग्नेटिक फील्ड लाइन और वेस्ट में क्रॉस। या आप बोल सकते हो एक और तरीके से, पता है बिल्कुल आसान तरीका बता दूं कि अगर हम टॉप से आके देखें, अगर हम कहां से देखें, टॉप से आके देखें, थंब नीचे ट्यों ट्यों, तो कैसी मैग्नेटिक फील्ड लाइन, क्लॉकवाइज। अगर हम बॉटम से आके देखें, आप ऐसे बोल सकते हो, टॉप का मतलब है नॉर्थ की तरफ से, अगर हम टॉप से देखें नॉर्थ की तरफ आके, तो मैग्नेटिक फील्ड लाइंस कैसी हैं, क्लॉकवाइज। इसको बताने के बहुत सारे तरीके। अगर हम बॉटम में बैठ के साउथ की तरफ देखें, ये देखिए, करके देखिए भाई, आप करके देखिए, करंट नीचे आ रहा है ये ऐसे, तो कैसी ये एंटी क्लॉकवाइज, टॉप से क्लॉकवाइज और साउथ की तरफ से एंटी क्लॉकवाइज। ऐसे भी जवाब दे सकते हैं। जवाब देने कितने तरीके के बताओ, चार तरीके। कैसे, टॉप से देखा नॉर्थ की तरफ से तो क्लॉकवाइज, बॉटम से बैठ के देखा साउथ की तरफ से तो, अगर साउथ की तरफ से देखा तो एंटी क्लॉकवाइज। दूसरा तरीका क्या हो गया, दो तो तरीके हो गए। और अगला जो तरीका हो गया वो ये बताया कि अगर हम राइट हैंड थंब रूल लगा रहे हैं तो ईस्ट से बाहर निकलते हुए और वेस्ट में अंदर एंटर करते हुए, ठीक। तो आप अपनी भाषा में आंसर लिख सकते हो जो आपको समझ में आ रहा है, ठीक है, तो उसको आप नोट कर लीजिए। अब सुनो, ये सब डायग्राम्स पर भरोसा मत करना, उल्टे सीधे डायग्राम बने हुए हैं। अब देखो बच्चों, यहाँ पर आ जाओ, कह रहा है magnetic field lines of two bar magnets A and B are shown in the figure, name the poles of the magnet. अब बताओ, ए से निकल ली, बी में एंटर कर, नहीं, ए से निकल ली और बी में, बी से भी निकल रही है ना। अरे वाह, बड़ा बढ़िया डायग्राम है कंफ्यूज करने के लिए। बच्चों ध्यान से चेक करो, ए से भी मैग्नेटिक फील्ड लाइन बाहर निकल रही, बी से भी, तो कहां से निकलती है, नॉर्थ से निकलती है और साउथ में एंटर करती है, तो एंटर तो कहीं कर ही नहीं रही, यानी कि ए भी नॉर्थ पोल है और बी भी क्या है तुम्हारा, नॉर्थ पोल है, ठीक।
कह रहा है नेम द पोल्स बता दिए। अगला, two magnet lines never intersect each other why. दो मैग्नेट लाइन एक दूसरे को इंटरसेक्ट नहीं कर सकती, मैंने कई बार आपको बता दिया है, नहीं कर सकती। क्यों? क्योंकि अगर वो एक ही पॉइंट पे इंटरसेक्ट करेंगी तो उस पॉइंट पे मैग्नेटिक कंपास की कितनी डायरेक्शन होंगी, टू, जो कि पॉसिबल नहीं है। उसके बाद how does the strength of magnetic field at the centre of a current carrying circular loop depends on the, बच्चों सर्कुलर लूप के बारे में इंफॉर्मेशन सुनिए, ये सर्कुलर लूप है तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन इसके सेंटर पे कैसे डिपेंड करती है, रेडियस के साथ। अगर ये रेडियस आर है तो B is inversely proportional to R, B का मतलब मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ, तो magnetic field strength is inversely proportional to radius of the wire, wire जितना कम होगा, sorry I am very sorry, radius of the circular loop, strength of magnetic field कहां पर, at the centre is inversely proportional to the radius of the wire, sorry radius of the circular loop. Radius जितना कम होगा उतना ही मैग्नेटिक फील्ड सेंटर पे ज्यादा होगा, ठीक। मतलब इसमें भी अगर करंट आई फ्लो कर रही है और इसमें भी अगर करंट आई फ्लो कर रही है, ठीक, तो किसके सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड ज्यादा होगा, इसके सेंटर पे, क्योंकि ये लूप कैसा है, रे-, छोटे रेडियस वाला, ठीक। उसके बाद दूसरा क्या है, तो यही बात लिखी, first radius of the B is inversely proportional to radius, okay. दूसरा number of turns in the coil, coil में जितने ज्यादा टर्न्स होंगे, हमने क्लास में आपको पढ़ाया, सुन लो ध्यान से, जो लोग नहीं पढ़े पढ़ के आओ भाई, रिवीजन वाली क्लास कई बार बता रहा हूँ। उसके बाद strength of the current flowing in the, बस B is directly proportional to, जितने ज्यादा नंबर, एन का मतलब नंबर ऑफ टर्न्स बढ़ा दोगे उतना मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ सेंटर पे बढ़ जाएगा, क्योंकि हर एक टर्न का मैग्नेटिक फील्ड एडअप हो जाता है सेंटर पे। उसके बाद strength of the current flowing in the coil, बस B is directly proportional to I, जितना ज्यादा करंट फ्लो कराओगे उतना ज्यादा मैग्नेटिक फील्ड बनेगा सेंटर पे, करंट डबल कर दोगे सेंटर पे मैग्नेटिक फील्ड क्या होगा, डबल, बस खत्म। उसके बाद क्या पूछा बच्चों, बस यही पूछा है ना, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था, सुन लो ये नोट कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कौन कौन सी बातों पे डिपेंड करता है और कैसे। ये बहुत अच्छा आंसर नहीं लिखा है, रेडियस ऑफ द कॉइल नहीं, inversely proportional to the radius of the coil, number of turns के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल और स्ट्रेंथ ऑफ द करंट के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल, ओके, डायरेक्टली है, रेडियस के इनवर्सली है, बाकी दोनों के डायरेक्टली। अब सुनो बच्चों, ये वाला सवाल देखिए, कह रहा है identify the nature of the poles X and Y, ठीक, तो एक्स कैसा है, नॉर्थ है, और वाई कैसा है, साउथ है, नॉर्थ से निकल रही है, साउथ में एंटर कर रही है, ठीक, तो एक्स नॉर्थ है और वाई क्या है, साउथ है, तो बस X north Y south, X north Y south, ठीक। उसके बाद बच्चों अगला उसने बोला, अरे भाई कहाँ आ गए, आ जाओ आ जाओ आ जाओ, हम्म, यहाँ पे आ जाओ। उसके बाद क्या बोला उसने, कह रहा है draw field lines around a current carrying loop, है ना, what happens to the magnetic field due to the current carrying straight conductor when the, uh, current reverse. अब सुनो, draw the magnetic field line around a current carrying loop, current carrying loop मतलब समझ रहे हो ना, सर्कुलर लूप जो था वही वाला डायग्राम बनाना है, सर्कुलर लूप के कारण magnetic field strength, magnetic field lines का पैटर्न, ओके। अरे कौन सा वाला, कौन सा वाला भाई, ये वाला बनाना है, ओके ठीक, सर्कुलर लूप के कारण मैग्नेटिक फील्ड लाइन का पैटर्न ये वाला बनाना है इसमें। उसके बाद बच्चों उसने क्या बोला आपसे, स्टेट द रूल, नहीं उसके बाद बोला क्या, what happens to the magnetic field lines due to current carrying straight conductor when the current is reverse. तो स्ट्रेट करंट कैरिंग कंडक्टर में करंट रिवर्स करोगे तो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन क्या होगी, रिवर्स हो जाएगी बस। उसके बाद state the rule which gives the relation between the magnetic field lines and the direction of the current. Magnetic field line और डायरेक्शन ऑफ द करंट के बीच में कौन रिलेशन, कौन रूल, कौन सा रूल है ऐसा जो uh, बताता है दोनों के बीच में relation. State the rule which gives the relation between the magnetic field lines and direction, magnetic field line and direction of the current, magnetic field line, right hand thumb rule. ठीक, फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड मत लिख देना, फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड तो किसके बीच में रिलेशन बताता है, करंट, मैग्नेटिक फील्ड और लगने वाले फोर्स के बीच में, करंट कैरिंग कंडक्टर पे जो फोर्स लगता है। ओके, तो इसका आंसर क्या है, राइट हैंड थंब रूल। तो सेकंड का आंसर क्या है, राइट हैंड थंब रूल। ठीक है, और पूरा राइट हैंड थंब रूल आप लिख दोगे। अगला, अब देखिए ये बहुत अच्छा सवाल है, ठीक, सुन लो सुन लो, ये बहुत अच्छा सवाल है भैया। इस सवाल को तो मैंने रिवीजन सीरीज में भी आपको कराया था। आपकी रिवीजन सीरीज में क्वेश्चन था, याद है कि अगर कोई प्रोटॉन कहाँ घुसेगा, किसी यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में घुसेगा तो वो सर्कुलर मोशन करने लगता है। मैंने आपको बताया था, जो लोग को नहीं पता है भाई सुन लो फटाफट, आ जाओ मेरे साथ। इसके बाद क्या है देख लेते हैं। हम्म ठीक है ठीक है, चलो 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 चलो, देखो ये बड़ा अच्छा सवाल है। ठीक, पहले ये देख लो भैया, describe an activity to determine the direction of the magnetic field produced by current carrying straight conductor. अरे वही एक्टिविटी करना है, कार्डबोर्ड में वायर लगा के और उस पर आयरन फिलिंग्स डाल देना तो सर्कुलर शेप ले लेगी, वही वाली एक्टिविटी। ठीक है, कह रहा है कि also show that direction of the magnetic field is reverse on reversing. हाँ भाई, बैटरी की पोलैरिटी चेंज कर दोगे तो मैग्नेटिक फील्ड लाइन का डायरेक्शन चेंज होगा। अच्छा, इसको डायरेक्शन दिखाने के लिए आयरन फिलिंग काम नहीं करेगी, क्या रखेंगे, मैग्नेटिक कंपास, उससे डायरेक्शन पता चलेगी ना। तो जब <clears throat> करंट ऊपर की तरफ था तो वो उधर डिफ्लेक्ट हो रही है मान लो, अब वो तो बात की बात है किधर हो रही है, करंट की डायरेक्शन चेंज कर देंगे तो उसका डिफ्लेक्शन चेंज होगा। तो मैग्नेटिक कंपास की हेल्प से एक्टिविटी करोगे क्योंकि आपको डायरेक्शन भी बतानी है। अब सुनो ध्यान से ये वाला सवाल भाई, अल्फा पार्टिकल वाले सवाल के लिए क्या मैंने आपको कुछ बताया था क्लास में, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना। अल्फा पार्टिकल मतलब पॉजिटिवली चार्ज पार्टिकल, तो डायग्राम उसने ऐसा बना के दिया, इसको छोड़ दो भैया अभी, पहले आप मेरा देखो जो मैंने एनसीईआरटी में पढ़ाया था। मैंने तुम्हें एनसीईआरटी में पढ़ाया था क्रॉस लगा के, अगर तुम्हें याद हो, अगर तुम्हें याद हो, सुनो, यहां मैंने तुम्हें क्रॉस लगा के पढ़ाया था। क्रॉस का मतलब मैग्नेटिक फील्ड कहाँ है, इनटू द पेज है, बी का मतलब मैग्नेटिक फील्ड। अरे भाई क्रॉस का मतलब क्या होता है, कोई फिजिकल क्वांटिटी कहाँ है, पेज के अंदर है। इस बार वो फिजिकल क्वांटिटी कौन है, मैग्नेटिक फील्ड। तो मैग्नेटिक फील्ड किधर है, अंदर है, इनटू द प्लेन है। और मैंने प्रोटॉन को कहां से भेजा था, प्रोटॉन हो चाहे अल्फा पार्टिकल हो, बात तो सेम है भैया, याद करो। यहां से ये यहां से तुमने प्रोटॉन को भेजा था या अल्फा पार्टिकल को भेज दो, प्रोटॉन भेज दो चाहे अल्फा पार्टिकल भेज दो, यहां से भेजे थे, याद करो। मैग्नेटिक फील्ड लाइन अंदर थी, करंट किधर है? इधर। क्यों? जिधर प्रोटॉन या अल्फा पार्टिकल फ्लो करते हैं उधर ही तो करंट फ्लो करता है। अपना लेफ्ट हैंड लिया था, एफ बी आई, याद आया? एफ बी आई। तो ध्यान सुनो, बी की डायरेक्शन में रखवाया था और ये किधर है? करंट की डायरेक्शन। थंब किधर आ रहा है? ऊपर। तो मैंने बोला था आपसे कि जैसे ही प्रोटॉन यहां एंटर करता है इसको एक फोर्स पकड़ के ऐसे घुमा देता है, सर्कुलर मोशन करवाता है। अब कुछ लोग बोलेंगे फोर्स तो ऊपर लगा तो वो घूम कैसे गया? रिवीजन वाली सीरीज देखो, जब वो थोड़ा सा घूम के ऊपर आता है फिर से हम क्या लगाते हैं फ्लेमिंग का, वो घूम के जब यहां पर आएगा इस तरीके से घूम के थोड़ा सा यहाँ पे, ठीक, तो फिर से उधर जाना चाहता है और मैग्नेटिक फील्ड किधर है? अंदर है, बी अंदर है, करंट इधर है, फिर से थंब इधर आ रहा है तो पकड़ के इधर उसको टर्न करवा देता है। ऐसे बार बार सेंटर की तरफ एक एक सेंटर फिक्स हो जाता है, उस सेंटर की तरफ लगातार एक फोर्स लगता रहता है, मैग्नेटिक फोर्स, जिसको हम सेंटीपिटल फोर्स भी बोलते हैं। इसी सेंटीपिटल फोर्स की वजह से लगातार क्या होता है, वो एक सर्कुलर मोशन करने लगता है, जिसमें कि प्रोटॉन का मोमेंटम चेंज होता है, क्योंकि वेलोसिटी की डायरेक्शन चेंज हो रही है, क्लास में पढ़ाया था, वेलोसिटी चेंज होती है और मोमेंटम चेंज होता है, इसका मास चेंज नहीं होता, स्पीड नहीं चेंज होती है, ठीक। ये पढ़ाया था एनसीईआरटी में, सवाल है, रिवीजन सीरीज में जाके देखिए। बहरहाल मोटी मोटी बात यह है कि जब अल्फा पार्टिकल मैग्नेटिक फील्ड में परपेंडिकुलर डायरेक्शन में घुसता है, सही कह रहा हूं, चेक कर लो, जब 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 मैग्नेटिक फील्ड में बच्चों प्रोटॉन कैसे एंटर करता था परपेंडिकुलर डायरेक्शन में, कह रहा है सर कैसे? अरे भाई मैग्नेटिक फील्ड अंदर है और ये ऐसे है, ट्यों ट्यों, एंगल कितना बना 90 डिग्री। हाँ ये मैग्नेटिक फील्ड और ये क्या है प्रोटॉन की डायरेक्शन, ये ऐसे, ये एंगल कितना बन रहा है 90, ठीक। तो वो कैसा मोशन करता था, सर्कुलर मोशन करता था कि नहीं करता था? हम्म तो यहां पर मैग्नेटिक फील्ड ऐसे अंदर थी तो वो ऐसे बेचारा घूम गया। आज मैग्नेटिक फील्ड कैसे ही है, ऐसे, आज ऐसे है तुम्हारे सामने, ट्यों। और अल्फा पार्टिकल कैसे घुस रहा है आज, ये इस तरीके से, सुन लेना ध्यान से, लगा दो फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड, अंदाजा लेगा तो सर्कुलर मोशन ही, लेकिन वो जो सर्कल बन रहा था कल एनसीईआरटी में, वो वो प्लेन में बन रहा था। वो सर्कल कहां बन रहा था, इस कॉपी के प्लेन में ही बन रहा था, ये प्लेन में ही बन रहा था कल जो बन रहा था, ये ऐसे मोशन कर रहा था। आज सर्कल बनेगा प्लेन में नहीं, कल कैसे बन रहा था प्लेन में, ट्यों ट्यों ट्यों। आज कैसे बनेगा, बनेगा लेकिन प्लेन के परपेंडिकुलर बनेगा, चेक कर लो। ये अल्फा पार्टिकल ऐसे एंटर किया, ठीक, ये बी है और करंट कहां है ऊपर, टे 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 टिक, थंब कहां आ रहा है अंदर, तो ये पार्टिकल को फोर्स कहां लगेगा, इनटू द प्लेन, तो ऐसे जाएगा टे, ये प्लेन है, टिक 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 ऐसे घूमेगा, समझे। तो इधर से जब खड़ा होकर देखूंगा तो इसका मोशन मुझे कैसा दिखाई पड़ेगा, एंटी क्लॉकवाइज, और इधर से खड़ा होकर देखूंगा तो घूमता हुआ ऐसे ही रहा था क्लॉकवाइज, यानी कि वो एक ऐसा सर्कुलर मोशन करेगा जो कि perpendicular to the plane of the page होगा।
तो इसका मोशन कैसे होगा और यूज कौन सा रूल किया है आपने, यूजिंग लेफ्ट हैंड, अरे फ्लेमिंग नाम लिख देना भाई, मैं नाम लिख रहा हूं, using Fleming left hands rule, alpha particle will make a circular motion which is perpendicular to the page of the plane, to the plane of the page, to the plane of the page. एक बात और लिखनी इसमें क्या, we know that magnetic field exert force on a moving charge particle. और क्या लिखोगे इसमें, इस क्वेश्चन में, मैग्नेटिक फील्ड एग्जर्ट्स फोर्स, ये लिखा है magnetic field exert force on a moving charge particle. ये मैं आपको शुरू से पढ़ाता हुआ चला रहा हूं। अगर कोई चार्ज पार्टिकल है तो मैग्नेटिक फील्ड क्या लगाएगी उसके ऊपर, फोर्स लगाएगी, ठीक, ये है। और क्या है, अब मान लो बच्चों ऐसा होता, मैग्नेटिक फील्ड ऐसे होती और अल्फा पार्टिकल को ऐसे भेजता वो, ये बी है मैग्नेटिक फील्ड, अल्फा पार्टिकल ऐसे, तो ये बी है, अल्फा पार्टिकल का मतलब करंट, ये तो थंब कहाँ आ रहा है बाहर, तो ये बाहर की तरफ इसको फोर्स लगता। बात तो वही पड़ रही है, नहीं एक सेकेंड, बी आई थंब बाहर, यहाँ पे क्या था बी आई थंब अंदर, वो अंदर जाके ऐसे करके बाहर आ रहा था, ठीक। और यहाँ पर क्या होगा, एक मिनट, ये ऐसे, ये अंदर जाके जब यहाँ से आ रहा तो मुझे एंटी क्लॉकवाइज दिखाई पड़ रहा है, ठीक। और यहाँ पर क्या होगा, बी आई, हाँ वो यहाँ पे वो क्लॉकवाइज करेगा, सुन लो, हम ऐसे लगेगा ना, जब थोड़ा घूम के आएगा फिर लगाएंगे रूल, तो फिर से इधर हम ऐसे एक मतलब थंब सेंटर की तरफ आएगा। बहरहाल ये क्लास ट्वेल्थ में अभी आपको निकालने की जरूरत नहीं, बस आपको एग्जाम में क्या लिखना है, कंक्लूजन बता रहा हूं जो आपको एग्जाम में लिखना है। सुनो, अगर ऐसा डायग्राम आ जाए, क्रॉस लग के मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसी हो या डॉट लग के मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या हो, प्लेन के बाहर हो, और फिर अल्फा पार्टिकल घूमे चला जाए, तो सर्कुलर मोशन करेगा, लेकिन वो सर्कुलर मोशन कैसा होगा, ऑन द पेज। लेकिन अगर मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसी बन जाए और चाहे मैग्नेटिक फील्ड लाइन ऐसी बन जाए और अल्फा पार्टिकल ऐसे जाए ऐसे जाए, तो वो कैसा सर्कुलर मोशन करेगा? परपेंडिकुलर टू द प्लेन। अब सुनो, फाइनल आंसर बता रहा हूँ, कुछ भी ना समझ में आए एग्जाम में तो सिंपल लिख देना कि पार्टिकल क्या करेगा, सर्कुलर मोशन करेगा, खत्म। On the page, perpendicular the page, नहीं समझ में आ रहा है मत करो, ठीक। जिन बच्चों ने क्लास कर रखी है वो तो right hand left hand rule की जिसके प्रैक्टिस हो तो कर लेगा, बस आप ये समझो यहाँ मोशन कैसा होगा, सर्कुलर मोशन, ठीक। class 10 में आपको मार्क्स मिल जाएंगे, टेंशन मत लो। चलिए बाकी हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे।